नमस्कार and I welcome yours to Manoj Singh. Now recently Iceland देश में एक स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर करी गई है। और ये इमरजेंसी क्यों लगाई गई है? तो ये इसलिए लगाई गई है क्योंकि आइसलैंड देश में 800 बार 800 बार भूकंप के झटके मिले हैं, वो भी 14 घंटे के अंदर। चलिए मैप की मदद से समझते हैं। आइसलैंड देश है कहाँ? ये है यूरोप में, यूनाइटेड किंगडम के वेस्ट में है आइसलैंड। आइसलैंड की कैपिटल है रेकजाविक और इसी के साउथ वाले इलाके में है साउथर्न पेनिनसुला, और इसी पेनिनसुला में जो भूकंप आए हैं वो 800 बार आए हैं। लेकिन ये सिर्फ 14 घंटे का था। इससे पहले जो 24 घंटे हैं उसके अंदर टोटल 1400 से ज़्यादा अर्थक्वेक आए हैं। और वहीं हम एक साल की बात करें सिर्फ आइसलैंड के इस इलाके में तो टोटल 24,000 से ज़्यादा अर्थक्वेक इस इलाके में आए हैं। लेकिन आइसलैंड में जो अर्थक्वेक आए हैं उसमें मोस्ट पावरफुल अर्थक्वेक था 5.2 मैग्नीट्यूड का। यहाँ ज़्यादा बड़े अर्थक्वेक नहीं आते जैसे कि इंडिया, नेपाल या फिर जापान में आते हैं। इंडिया में भी जो ज़्यादातर अर्थक्वेक हैं वो अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड या फिर सिक्किम वाले इलाके में आते हैं। वहीं नेपाल में कुछ ही दिनों पहले एक भूकंप आया था 6.2 मैग्नीट्यूड का, जिसमें 150 से ज़्यादा लोगों की मौत हुई थी। आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि आखिर ये हो क्या रहा है, तो इसका सही उत्तर है मिड अटलांटिक रिज। मैप की मदद से समझें तो ये यूरोप और अफ्रीका वाला जो इलाका है ये आता है यूरेशियन प्लेट में। वहीं जो लेफ्ट साइड में नॉर्थ अमेरिका वाला इलाका है वो आता है नॉर्थ अमेरिकन प्लेट में। जब ये दोनों टेक्टोनिक प्लेट आपस में टकराती हैं तो बहुत खतरनाक भूकंप आता है और वही भूकंप अभी आइसलैंड में देखने को मिल रहा है। अब जो ये मिड अटलांटिक रिज है इसके नीचे आपको पहाड़ जैसा कुछ दिखाई देगा। ये पहाड़ जैसा और कुछ नहीं, वॉल्केनिक एरप्शन है। यहाँ हर रोज वॉल्केनो का लावा निकलता है, जिस वजह से ये बहुत बड़ा माउंटेन जैसा बनता जा रहा है। लेकिन ये पहाड़ आपको समंदर के ऊपर नहीं दिखाई देगा, ये पहाड़ समंदर के नीचे ही है। इस वजह से यहाँ टेक्टोनिक प्लेट हिलती रहती हैं। मैंने आपको बताया था कि आइसलैंड का जो साउथर्न पेनिनसुला है वो पूरा खाली करा दिया गया है सरकार द्वारा, क्योंकि इस इलाके में छोटे-छोटे भूकंप कहीं से भी आ सकते हैं, कोई से भी टाउन के नीचे से ये भूकंप आ सकते हैं। अब इसमें एक और नई प्रॉब्लम है, वर्ल्ड का न्यूएस्ट बेबी वॉल्केनो फ्रेग्रेडल्सजल, ये आइसलैंड की कैपिटल रेकजाविक से 40 किलोमीटर की दूरी पर है। मैं बेबी वॉल्केनो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पिछले 800 सालों से ये वॉल्केनो फटा नहीं था। और ये फटा कब? ये फटा 2021 में, फिर 2022 में और फिर उसके बाद इस साल 2023 में ये फटा।
और जब 2021 में ये फटा था तो लोग यहाँ पर सेल्फी खिंचवाने आते थे। लोगों ने इसे एक टूरिस्ट स्पॉट बना दिया था, क्योंकि जो वॉल्केनो से लावा निकल रहा था लोग उसे दूर दूर से देखने के लिए आ रहे थे। इसमें प्रॉब्लम यह है कि पिछली बार 2021, 22, 23 में जो एक पॉइंट था वहीं से वॉल्केनो इरप्शन हो रहा था, लेकिन अब जो है कोई से भी पॉइंट से वॉल्केनिक इरप्शन हो सकता है। तो इसके इर्द गिर्द जो लोग टूरिस्ट स्पॉट का मजा लेने के लिए आते थे वहां से भी वॉल्केनिक इरप्शन हो जाए, सरकार इसलिए इस पूरे इलाके में पाबंदी लगा रही है। इसके जो सबसे पास टाउन है उसका नाम है ग्रिंडाविक। 4000 लोगों की पॉपुलेशन है उस पूरे इलाके में, जो कि उस इलाके से 10 किलोमीटर की दूरी पर है, जिसे अब जल्दी से जल्दी खाली कराया जा रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई आइसलैंड में कितने एक्टिव वॉल्केनो हैं, तो आइसलैंड में टोटल 33 एक्टिव वॉल्केनो हैं, जो कि 180 बार फट चुके हैं पूरे हजार साल में। नाउ जाने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, Which union territory plans to induce artificial rain to control air pollution? तो आपके ऑप्शन है चंडीगढ़, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, लक्षद्वीप या फिर न्यू दिल्ली। सही आंसर कीजिए कमेंट सेक्शन में, जिसका भी सही होगा मैं उसे रिप्लाई कर दूंगा।